सबको जय यीशु की। प्रभु यीशु क्रिस्त में प्यारे भाइयों बहनों, नव जीवन का संदेश इस शीर्षक के अंतर्गत प्रतिदिन का ईश्वर का जीवंत वचनों को सुनने के लिए, समझने के लिए, उन वचनों के अनुसार जीवन बिताते हुए प्रभु की नजदीक आने की कृपा मांगने के लिए मैं आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज जुलाई की 30 तारीख है, मंगलवार है और आज का दिन का मुख्य संदेश है खेत में जंगली बीज का दृष्टांत का व्याख्या समझाई गई है। जंगली बीज का दृष्टांत की व्याख्या समझाई गई है। आइए हम इस वचन को हम आज के दिन में सुने। संत मत्ती के द्वारा रचित सुसमाचार अध्याय तेरह पद संख्या छत्तीस से बयालीस तक, और इस प्रसंग में लिखा है, ईसा लोगों को विदा कर घर लौटे। उनके शिष्यों ने उनके पास आकर कहा, खेत में जंगली बीज का दृष्टांत हमें समझा दीजिए। प्रभु के शिष्यों को समझ में नहीं आए प्रभु की शिक्षा। जंगली बीज का दृष्टांत प्रभु ने सुनाया था, उनको पल्ले नहीं पड़ा, समझ में नहीं आया, इसलिए प्रभु से उन्होंने विनय किया, अनुनय विनय किया कि हमें जंगली बीज का दृष्टांत समझा दीजिए। ईसा ने उन्हें उत्तर दिया। ईसा ने एक एक चीज उनको समझाई। ईसा ने उन्हें उत्तर देते हुए कहा, अच्छा बीज बोने वाला मानव पुत्र है, यानी कि मानव पुत्र प्रभु यीशु मसीह अच्छा बीज बोने वाला, यानी कि ईश्वर की ओर से जो कुछ भी हमें अच्छा मिला है ईश्वर की ओर से मिला है। खेत संसार है, संसार खेत है जहां पर हम रहते हैं, जीते हैं, कार्य करते हैं। अच्छा बीज राज्य की प्रजा है, राज्य की प्रजा अच्छा बीज के सदृश हैं, अच्छे लोग हैं, अच्छे सोच विचार रखने वाले, अच्छे कार्य करने वाले, वो राज्य की प्रजा हैं। जंगली बीज दुष्ट आत्मा की प्रजा है। जंगली बीज यानी कि जो कुछ भी नकारात्मकता नकारात्मकता का सोच विचार कार्य करते हैं, बुराई में रहते हैं, पाप में रहते हैं, गंदगी में रहते हैं, वो एक प्रकार की दुष्ट आत्मा की प्रजा के रूप में पेश किया गया है। बोने वाला बैरी शैतान, जंगली बीज का दृष्टांत, इसलिए बोने वाला यहाँ पर बैरी कौन है? शैतान है। कटने का समय क्या है? संसार का अंत है, लुनने वाले स्वर्गदूत हैं। इस प्रकार से प्रभु ने एक एक शब्द को समझाया। अभी हम लोगों को समझने की जरूरत यह है, जिस तरह लोग जंगली बीज बटोर कर आग में जला देते हैं, वैसे ही संसार के अंत में होगा। इस बात पर हम लोग विचार करेंगे। जैसे लोग क्या करेंगे, जंगली बीज बटोर कर आग में जला देते हैं, वैसे ही संसार के अंत में होगा। संसार सबके लिए, ये भूमि सबके लिए कॉमन है, सभी लोग इसमें रहते हैं, अच्छे भी रहते हैं, बुरे भी रहते हैं। अच्छे लोग कौन हैं हम समझ लिया, बुरे लोग कौन हैं ये भी हमने समझ लिया। और अभी नतीजा क्या है, अंत में क्या होगा इन सभी लोगों का, अच्छे लोगों का और बुरे लोगों का, अंत में इनका इनका रिजल्ट क्या है, इनकी, इनके ऊपर क्या बीतने वाला है, इस बात को लेकर प्रभु हमें समझाता है। इस संसार में जीते वक्त हम अच्छे मनुष्य बन के जिए, अच्छे सोच विचार रखें, अच्छे कार्य करें, प्रभु के संदेश के अनुसार जिए, प्रभु के मार्ग पर चलें। इसके विपरीत चलने पर हम प्रभु के, प्रभु के संतान के रूप में नहीं कहलाए जाएँगे, बल्कि दुष्ट के संतान के रूप में। अब यहाँ पर रिजल्ट क्या है? तो अच्छे लोगों को अच्छी जगह मिलेगी, बुरे लोगों को बुरी जगह मिलेगी। ईश्वर पक्षपात नहीं करता, भेदभाव नहीं करता, किसी के साथ अन्याय नहीं करता। जैसा मैंने जीवन बिताया है, अच्छा बिताया है तो अच्छा मिलेगा, बुरा जीवन बिताया है बुरा मिलेगा। इसमें हम ये बात सोच के ना रहें चलो जिंदगी में बुराई करते रहें, आखिरी में पश्चाताप करेंगे बच जाएँगे, नहीं। जितने हमने अच्छे किए उतना हमें अच्छा मिलेगा, जितना बुरा किया बुरा मिलेगा। ये बात स्पष्ट इसलिए यहाँ पर लिखा है, लोग जंगली बीज बटोर कर आग में जला देते हैं, वैसे ही संसार के अंत में होगा। मानव पुत्र अपने स्वर्गदूतों को भेजेगा और वे उसके राज्य के सब बाधाओं और कुकर्मियों को बटोर कर आग के कुंड में झोंक देंगे। आग का कुंड, कुंड यानी कि नरक। जो बुरे हैं, बुरे कार्य करते आए हैं, पश्चाताप नहीं किया, पाप स्वीकार नहीं किया, बुराई में बने रहे, शैतान के कार्यों को करते रहे, निश्चित रूप से इस दुनिया के इम्तिहान के बाद उनको नरक में ना बुझने वाली आग में जाना पड़ेगा। और आगे प्रभु का वचन बता, वहाँ वे लोग रोएँगे और दांत पीसते रहेंगे। तब धर्मी अपने पिता के राज्य में सूर्य की तरह चमकेंगे, जिसके कान हो वह सुन ले। प्रभु का वचन हमें बताता है। इस प्रकार से जंगली बीज का दृष्टांत की व्याख्या के रूप में हम सबों को समझाया गया है। अच्छा जो करता है उसको अच्छा मिलेगा, बुरा जो करता है उसको बुरा मिलेगा। किसी के साथ भेदभाव, पक्षपात, अन्याय नहीं होगा। न्याय प्रिय ईश्वर सबके साथ न्याय करेगा, सही न्याय करेगा, सही सही निर्णय देगा। इसलिए अगर हमें स्वर्ग राज्य की सुख भोगना है, इस धरती पर हमें बहुत सारी चीज़ों को त्यागना होगा, छोड़ना होगा, भूलना होगा, प्रभु के हाथों में समर्पित करना होगा, एक अच्छा जीवन जी जीना होगा। अगर हम दुनिया में हर प्रकार के बुराई का जीवन बिताएँगे, हम निश्चित रूप से स्वर्ग राज्य का सुख नहीं प्राप्त कर पाएँगे। इसलिए जंगली बीज के दृष्टांत के द्वारा प्रभु हमें समझाता है, जो कुछ भी जंगली है, जो कुछ भी बुरा है, जो कुछ भी न्याय संगत नहीं है, जो कुछ भी गलत है, जो कुछ भी बेकार है, उन सभी से हम दूर रहें। जो पवित्र है, अच्छा है, नेक है, आदर्श है, शांति प्रिय है, जो कुछ भी आनंददायक है, जीवन देने वाला है, उसको अपनाएँ और जीवन पाएँ। प्रभु हम सबों को जीवन देने के लिए आया और इसलिए प्रभु ने अलग अलग प्रकार के दृष्टांतों के द्वारा अपने वचनों को, अपने संदेश को हम लोगों तक पहुंचाया। इसलिए आज के दिन में प्रभु का वचन सुनकर हम इसको ग्रहण कर अपने दिल में रखें, हमारा दिल रूपी खेत में बोएं प्रभु का वचन, ताकि वचन हमारे अंदर कार्य करें, हमारे अंदर की बुराई दूर करने के लिए हमें ताकत, हिम्मत प्रदान करें और हम निश-, अ, निश्चित रूप से मेहनत करते हुए उस प्रभु की दृष्टि में उचित, अच्छा, नेक, आदर्श जीवन बिताते हुए इस दुनिया के बाद स्वर्ग राज्य का सुख पान, पाने के लायक बने। इसलिए भाइयों बहनों, आज का वचन हम सभी ग्रहण करें, इस पर मनन चिंतन करें, प्रभु की कृपा, शक्ति, सामर्थ्य मांगे। वही प्रभु हमारे अंदर की बुराई दूर करने के लिए हमें ताकत, हिम्मत प्रदान करें और हम निश-, अ, निश्चित रूप से मेहनत करते हुए उस प्रभु की दृष्टि में उचित, अच्छा, नेक, आदर्श जीवन बिताते हुए इस दुनिया के बाद स्वर्ग राज्य का सुख पान, पाने के लायक बने। इसलिए भाइयों बहनों, आज का वचन हम सभी ग्रहण करें, इस पर मनन चिंतन करें, प्रभु की कृपा, शक्ति, सामर्थ्य मांगे। वही प्रभु हमारी सहायता करें, हमारी मदद करें, ताकि प्रभु की इच्छा के अनुसार, प्रभु की योजना के अनुसार इस दुनिया के जीवन की समाप्ति के बाद हम स्वर्ग राज्य का सुख पाने वाले बने। किसी प्रकार से दुनिया में, दुनिया के मोह माया में हम भटक ना जाएं, प्रभु के साथ दृढ़ बने रहें और प्रभु का जीवन जिएं। प्रभु का जीवन प्यार का जीवन, शांति का, क्षमा का, मोहब्बत का जीवन, एक दूसरे को आगे बढ़ाने का जीवन, एक दूसरे की मदद करने का जीवन हम जिएं और प्रभु हम सबों को उसका पुरस्कार अवश्य देगा। वही प्रभु हम सबों को बरकत और आशीष प्रदान करें। आमीन।